जय हिंद दोस्तों, आज हम BIHAR STET से जुड़ी हुई जानकारी आपके समक्ष लेकर के उपस्थित हैं, जो कि BIHAR STET 2024 का नोटिफिकेशन आउट कर दिया गया है। यानी ये नोटिफिकेशन ऑफिशियली अब निकाल दी गई है, जिसमें संपूर्ण जानकारी हम डिस्कस करने वाले हैं। ये एज क्राइटेरिया क्या रहने वाला है, फॉर्म फिलिंग कब से स्टार्ट हो रही है, एज लिमिट क्या है और बाकी क्वालिफिकेशन वगैरह क्या रहने वाला है, Exam Pattern क्या होगा, कितने क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, सब्जेक्ट कॉम्बिनेशंस क्या होने वाले हैं, तो सारी जानकारी एक एक करके इस वीडियो में देख लेंगे हम। तो इसी तरह से हम रेगुलर बेसिस पे टीचिंग और नॉन टीचिंग वैकेंसीज कवर करते रहते हैं और जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स टीचिंग से जुड़ी हुई आती है उसे भी कवर करते हैं। तो चलिए देख लेते हैं सारी वैकेंसीज को। आप चैनल सब्सक्राइब कर ले रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए। तो देखिए ये रहा वो नोटिफिकेशन, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना की तरफ से ये नोटिफिकेशन निकाली गई है, जिसमें हम डिस्कस करेंगे माध्यमिक शिक्षा शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी एस्टेट 2024 के आयोजन एवं उक्त परीक्षा में सम्मिलित होने हेतु आवेदन पत्र भरे जाने के संबंध में इच्छुक अभ्यर्थियों के लिए आवश्यक सूचना। तो देख सकते हैं आप यहाँ पर एक बार मैं जूम कर देता हूँ, सारी चीज़ें आपको क्लियरली विजिबल हो जाएंगी। बाकी ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर भी मिल जाएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो देखिए आप यहाँ पर क्लियरली मेंशन किया हुआ है कि माध्यमिक कक्षाओं के लिए निर्धारित पाठ्यक्रम के अनुसार पेपर वन माध्यमिक के तहत आने वाले विषय तथा उच्च माध्यमिक कक्षाओं के लिए निर्धारित पाठ्यक्रम के अनुसार पेपर टू यानी उच्च माध्यमिक के तहत आने वाले विषयों के लिए माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा एस्टेट 2024 आयोजित किया जाना है, जिसका विस्तृत विवरण निम्नवत है। ठीक है, तो जिसमें संरचना देखिए आप, तो जो आपका एग्ज़ाम होगा वो बहुविकल्पी यानी एमसीक्यू बेस्ड होगा, प्रत्येक प्रश्न एक अंकों का होगा, निगेटिव मार्किंग नहीं होगी। तो ये तो बेसिक जानकारी थी। अब परीक्षा के विषय देख लें और उनके जो सामने उसके रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट कोड्स लिखे हुए हैं, इसे आप ध्यान में रखेंगे। तो कौन कौन से पेपर में आ, जो पहले तो हम देख लेते हैं पेपर वन का जो आपका माध्यमिक है। पेपर वन के लिए जो सब्जेक्ट्स हैं उनके बारे में यहाँ पे जानकारी आपको दिख रही है, जिसमें सबसे पहले हिंदी है, उर्दू, बंगला, मैथिली, संस्कृत, अरबी, फारसी, यानी ये लैंग्वेज से जुड़े हुए सब्जेक्ट्स हैं जिनके सब्जेक्ट कोड आपको दिख रहे हैं। और इन सभी के लिए क्या क्या आपके पास शैक्षणिक अर्हता होनी चाहिए वो सब यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, तो उसे आप एक बार रीड कर लेंगे। विनिर्दिष्ट विषय विषय समूह में कम से कम पचास प्रतिशत अंक सहित किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक अथवा स्नातकोत्तर में उत्तीर्ण एवं राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद से मान्यता प्राप्त संस्थान से शिक्षा में स्नातक बीएड। ठीक है, तो आपके पास बैचलर्स होना चाहिए, साथ में बीएड होना चाहिए एटलीस्ट, या अथवा यहाँ पर करके अथवा अथवा करके और भी एलिजिबिलिटी दी हुई है, तो अगर आपके पास इनमें से कोई भी एलिजिबिलिटी है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। बाकी शारीरिक शिक्षा यानी फिजिकल एजुकेशन के लिए भी ये क्वालिफिकेशन वगैरह दे रखा है। इसके बाद आप देख सकते हैं तो संगीत विषय के लिए है, ललित कला विषय है, नृत्य विषय है, इन सभी के लिए विशेष विद्यालय अध्यापक यानी स्पेशल एजुकेशन टीचर। और उसके बाद देखें तो आप ये आपकी सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन के बारे में बता रखा है कि अगर आप विज्ञान सब्जेक्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो विज्ञान में आपके पास ग्रेजुएशन में कौन कौन से सब्जेक्ट्स होने चाहिए। तो विषय समूह यहाँ पर एक बार देख लें, जैसे गणित है, स्नातक स्तर पर गणित के साथ भौतिकी, electronics slash computer science slash रसायन विज्ञान, सांख्यिकी विषय में से कोई दो विषय स्नातक स्तर पर पठित हो अथवा इंजीनियरिंग से स्नातक जिसमें गणित की विशेषता हो, तो ये आपके पास सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन ग्रेजुएशन लेवल पे होना ज़रूरी है। आ, इस क्रम में स्पष्ट किया जाता है कि स्नातक स्तर पर कंप्यूटर साइंस में बीएससी की योग्यता को सम्मिलित माना जाएगा, ठीक है। तो बीएससी भी, बीसीए, सॉरी, बीसीए भी अगर आपने किया है तो भी आप साइंस के लिए गणित विषय से आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे ही विज्ञान का है, सामाजिक विज्ञान का सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन दे रखा है, भाषा से संबंधित जो विषय हैं उसके लिए भी सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन आपको यहाँ पर दिया हुआ है। अब ऐसे ही पेपर वन का था ये, अब पेपर टू में देखें आप तो पेपर टू में जो जो सब्जेक्ट शामिल है उनके पेपर कोड्स आपको यहाँ पर दिख ही रहे हैं, ठीक है। और जैसे सामान्य विषय और विषय कोड जिसमें हिंदी है, उर्दू है, अंग्रेजी, संस्कृत, बांग्ला, मैथिली, गघी, अरबी, फारसी, भोजपुरी, पाली, प्राकृत, गणित, भौतिकी विज्ञान, रसायन विज्ञान, जंतु विज्ञान, इतिहास, भूगोल, राजनीति शास्त्र, समाजशास्त्र, अर्थशास्त्र, दर्शन शास्त्र, मनोविज्ञान, गृह विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, वाणिज्य, कंप्यूटर साइंस, ठीक है। और सभी के सामने में उसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यानी शैक्षणिक अर्हता लिखी हुई है कि आपके पास बैचलर्स होना चाहिए और साथ में बीएड होना चाहिए और अथवा अथवा कर कर यहाँ पे देखिए अन्य क्वालिफिकेशन भी लिखे हुए हैं। तो इसे आप एक बार रीड कर लेंगे जिनके पास एक्स्ट्रा या अदर क्वालिफिकेशन है, जैसे कुछ लोग इंटीग्रेटेड कोर्स करते हैं तो वो लोग भी एलिजिबल हैं। सारी चीज़ें आपको यहाँ पर क्लियरली दिख रही होगी। ये नोटिफिकेशन आपको सारा टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। कृषि अगला सब्जेक्ट है, तो इस तरीके से ये सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन यहाँ पर दिए हुए हैं। और फिर आप देख लें कि आपके पास जैसे आपने सब्जेक्ट पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पे आपके पास जैसे फिजिक्स के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पे आपके पास इनमें से कोई ना कोई एक सब्जेक्ट होना ज़रूरी है। ऐसे ही केमिस्ट्री का ये है, इकोनॉमिक्स का, तो सारे सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन भी यहाँ पर दिए हुए हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं पाठ्यक्रम। पेपर वन माध्यमिक के तहत आने वाले विषयों के लिए राज्य के विश्वविद्यालय में लागू स्नातक स्तरीय पाठ्यक्रम तथा पेपर टू यानी उच्च माध्यमिक के तहत आने वाले विषयों के लिए राज्य के विश्वविद्यालय में लागू स्नातक प्रतिष्ठा स्तरीय पाठ्यक्रम होंगे। प्रश्न पत्र का पैटर्न जो है जिसमें आप सब्जेक्ट जिस कंसर्न सब्जेक्ट से अप्लाई कर रहे हैं उसके सौ प्रश्न होंगे और शिक्षण कला एवं अन्य दक्षता इसके पचास प्रश्न होंगे। कुल डेढ़ सौ मार्क्स का पेपर होने वाला है और ये जानकारी है जो कि पेपर पैटर्न से जुड़ी हुई है। बाकी इसमें और कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं। उम्र सीमा की बात कर लेते हैं तो जो, और ये एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि जो रिजर्व कैटेगरी के लोग हैं जैसे एस सी एस टी के वगैरह के हैं तो उनको पाँच प्रतिशत की छूट दी जाएगी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में। जैसे अगर फिफ्टी परसेंट मांगा जा रहा है तो वो फोर्टी फाइव परसेंट पे भी अप्लाई कर सकते हैं अगर उनके बैचलर्स में इतने मार्क्स है तो। अब आगे देखिए आप उम्र सीमा की, तो माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2024 में सम्मिलित होने हेतु अभ्यर्थियों को दिनांक एक आठ दो हज़ार, तो कट ऑफ डेट एक आठ दो हज़ार चौबीस को रखा गया है, यानी इस दिन तक आपकी न्यूनतम आयु इक्कीस वर्ष होनी चाहिए और अधिकतम आयु सामान्य प्रशासन विभाग बिहार पटना के संकल्प संख्या दो दिनांक सात ग्यारह दो हज़ार सोलह के सोलह द्वारा उल्लिखित पाठ्यक्रम अनुसार कोटिवार उम्मीदवारों की अधिकतम आयु इस तरीके से होगी, जिसमें अनारक्षित की सैंतीस वर्ष होनी चाहिए तो और उसके बाद अनारक्षित महिला की चालीस वर्ष, पिछड़ा वर्ग चालीस वर्ष, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख लें, सबकी एज लिमिट यहाँ पर आपको मेंशन की हुई है। इसके बाद बात कर लेते हैं उत्तीर्णांक, यानी जो कट ऑफ रखी गई है वो कितनी रखी गई है। तो सामान्य के लिए पचास प्रतिशत अंक अगर आप ले आते हैं तो आप क्वालिफाइड मांगे जाएंगे। इसके बाद आपको एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा, जैसे सीटेट होता है उसी तरीके से ये सर्टिफिकेट आपको मिलेगा।
है ना, उत्तीर्णता प्रमाण पत्र आपको निर्गत किया जाएगा। ठीक है, तो सबके ये यहाँ पर हर कैटेगरी के रिस्पेक्टिव लिखे हुए हैं कि कितने कट ऑफ उनकी डिसाइड की गई है, इससे अधिक मार्क्स लाने पे आप पास माने जाएंगे। और परीक्षा शुल्क की बात कर लेते हैं। परीक्षा शुल्क में अगर आप पेपर वन अथवा पेपर टू एक पेपर के लिए अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो नौ सौ साठ रुपये लगेंगे। सामान्य वर्ग, आर्थिक रूप से कमज़ोर सामान्य वर्ग और पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, इन सभी के लिए अगर आप सिर्फ एक पेपर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो नौ सौ साठ रुपये। और अगर आप पेपर वन और पेपर टू दोनों पेपर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं और इनमें से किसी कैटेगरी में लाई करते हैं तो आपको चौदह सौ चालीस रुपये लगेंगे। बाकी अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति या दिव्यांग, इनके लिए अगर सिर्फ कोई एक पेपर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो सात सौ साठ रुपये और दोनों पेपर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो ग्यारह सौ चालीस रुपये। नॉर्मलाइजेशन भी होगा इस पेपर में, तो नॉर्मलाइजेशन का प्रोसीजर यहाँ पर पूरा दिया हुआ है, इसे चाहें तो आप एक बार रीड कर सकते हैं। ठीक है, बाकी प्रवेश परीक्षा की अवधि की बात करें तो सीबीटी टेस्ट होगा, यानी ऑनलाइन पेपर होने जा रहा है। विधि से आयोजित माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा स्टेट 2024 की अवधि डेढ़ सौ मिनट यानी ढाई घंटे की होगी। ठीक है, और जिसमें ढाई घंटे में आपको यानी डेढ़ सौ मिनट में डेढ़ सौ प्रश्न पूछे जाएंगे। ऑनलाइन परीक्षा आवेदन पत्र भरने एवं परीक्षा शुल्क जमा करने की जो तिथि है वो परीक्षा आवेदन पत्र एवं परीक्षा शुल्क दिनांक चौदह बारह दो हज़ार तेईस के अपराह्न साढ़े चार बजे से दिनांक दो एक दो हज़ार चौबीस तक स्वीकार किए जाएंगे। तो last date आपकी दो एक दो हज़ार चौबीस है, तो दो जनवरी दो हज़ार चौबीस तक आप अप्लाई कर सकते हैं। और ये चौदह तारीख से चौदह दिसंबर से फॉर्म भराने स्टार्ट हो जाएंगे, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने की तिथि वही सिंपल प्रोसीजर है, ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको विजिट करना है और वेबसाइट की यूआरएल भी आपको यहाँ पे दिख रही है, H T T P S colon slash slash W W W dot B S E B S TET twenty twenty four dot com. इस वेबसाइट पे आपको विजिट करना है। विजिट करने के बाद आपको सेकेंडरी टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी स्टेट दिखेगा, स्टेट 2024, और उस पर आप जाके क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। तो बाकी अप्लाई करने का यहाँ पे सारा प्रोसीजर आपको मेंशन किया हुआ है और परीक्षा शुल्क कैसे फ़ी करना भरना है उसका भी यहाँ पर प्रोसीजर पूरा दिया हुआ है। तो ये कुछ जानकारी थी जो कि स्टेट की तरफ से, BIHar STET की तरफ से आ रही है। तो जब बीपीएससी की तरफ से टीचर्स वैकेंसी निकाली जाती है तो उसमें काफ़ी काम आता है। तो अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं और अप्लाई करने के लिए इच्छुक हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। तो BIHar STET से जुड़ी हुई ये जानकारी थी। Thank you.